नमस्कार स्वागत आप सभी का न्यूजरूम पोस्ट की खास पेश कर स्पोर्ट स्पोर्स्ट में रविंद्र जडेजा ने पिछले साल अपने टीम चन्नाई सूपर किंग्स को विनिंग शॉट लगा कर चेंपियन मनाया था जडेजा लंबे वक्त से CSKK एहम खिलाडी रहे लेकिन आप इस बात से बिलकुल अंजान होंगे कि उन पर IPL खेलने से बैन लग चुका है चलिए आपको बताते हैं कि आखिर जडेजा के उपर क्यों लगा था बैन जिसकी वज़े से वो पूरा सीजन नहीं खेल पाये थे लेकिन मीडिया रिपोर्ट्स के मुताविक 2010 के IPL से पहले जडेजा लालच में पढ़ गए जिसके चलते उन्हें एक सीजन बैन का सामना करना पड़ा था दरसल जडेजा को राजस्थान ने 2008 में तीन साल का जो कॉंट्रेक्ट होता उसके तहत खरीदा था लेकिन 2010 से पहले रविंद्र जडेजा ज्यादा पैसो की लालच में मुंबई इंडेंस के साथ कॉंट्रेक्ट करना चाहते थे इस पर जडेजा के खिलाब दूसरी फ्रेंचाइजी से पैसे के बारे में बातचीत और नियम का उलंगन करने के मामला दर्जुआ था राजस्थान ने उन्हें तीन साल के लिए अपने साथ जोड़ा था और नियम के मताविक वह तीन साल तक दूसरी टीम के साथ नहीं जुड़ सकते थे इस घटना के बाद कमेटी ने जडेजा के खिलाब एक्शन लेते हुए उन्हें आईपेल 2010 से बैन कर दिया था आईपेल गवर्निंग का उसनले खुलासा करते में बताया था कि वह लगातार मुंबई के अधिकारियों से मीटिंग कर रहे थे यानि कि आपने देखा ना कि लालच है बुरी बला और इसके शिकार रविंद्र जडेजा भी हो चुके थे 2019 के समय में और अब एक समय वो था जब वो दूसरी टीम में जाना चाहते थे लेकिन और एक समय आज का है जब वो CSK का एक बहुत एहम हिस्सा है और लोयल्टी की अगर बात आती है तो रविंद्र जडेजा की लोयल्टी CSK के लिए एक एक्जामपल सेट करती है और उन्हो को बतादे कि 22 तारिक को चन्ने का पहला मुकाबला CSK वर्सिस RCB के बीच होगा उसके लिए फैंस बहुत जादा एक्साइटेड है अगर आपको हमारी स्टोरी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें शेर करें और देखते रहें निश्रूम पोस्ट